नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। नया साल 2023 आने में चंद दिन बाकी हैं। नए साल के करीब आते ही लोगों के दिमाग में अपनी नौकरी, व्यापार हो, शादीशुदा जीवन हो, फाइनेंस हो और हेल्थ आदि के बारे में कई सारे सवाल जो है होते हैं। इन्हीं सवालों में से एक सवाल हर कोई जानना चाहता है कि आने वाले नए साल में उनकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी, उनका बैंक बैलेंस कैसा होगा, कहीं आने वाले साल में हमें आर्थिक तंगी का सामना तो नहीं करना पड़ेगा। इसी सवाल को लेकर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चर्चा मेष लगन वालों के लिए वार्षिक आर्थिक राशिफल 2023 की। सबसे पहले जान लेते हैं बड़े ग्रहों के गोचर के बारे में। आने वाले साल 2023 में सबसे पहले शनि का दोस्तों राशि परिवर्तन होगा 17 जनवरी 2023 को। 17 जनवरी को शनि मकर राशि यानी कि आपके चार्ट में टेंथ कर्म भाव से निकलकर अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे, यानी कि आपके चार्ट में इलेवेंथ लाभ भाव में प्रवेश करेंगे। उसके बाद देवगुरु बृहस्पति जो कि अप्रैल तक आपके ट्वेल्थ भाव विदेश या खर्चों के भाव में गोचर करेंगे। उसके बाद आपके लगन भाव में राहु के साथ 30 अक्टूबर तक गोचर करेंगे और 30 अक्टूबर से राहु केतु अपना राशि परिवर्तन करते हुए राहु ट्वेल्थ भाव में गुरु की मीन राशि में और केतु सिक्स्थ भाव में बुध की कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बाकी के फास्ट मूविंग प्लैनेट्स हैं, समय समय पर अपना राशि परिवर्तन करते हुए हमारे जीवन को शुभ या अशुभ रूप से प्रभावित करते रहेंगे। यहां पर दोस्तों मैं एक बात कहना चाहूंगा कि हमारी ये पूरी की पूरी जो चर्चा है वो मेष लग्न के ऊपर आधारित है, ना कि मेष राशि के ऊपर। हाँ, लेकिन यदि आपके लग्न भाव में यानी कि पहले भाव में जहां एक नंबर लिखा हुआ है वहीं पर चंद्रमा विराजमान है तो यह चर्चा आपके लिए भी काफी महत्वपूर्ण है। तो चलिए जानते हैं आने वाले नए साल 2023 में मेष लग्न राशि वालों की आर्थिक स्थिति जो है कैसी रहने वाली है। लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो हम अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड हो या फिर KP astrology से रिलेटेड, जो केस स्टडी समय समय पर हम आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा। और इसी के साथ यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस WhatsApp नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, फीस दोस्तों एप्लीकेबल रहेगी। तो चलिए जानते हैं आने वाले नए साल 2023 में मेष लग्न राशि वालों की आर्थिक स्थिति जो है कैसी रहने वाली है। 2023 वार्षिक आर्थिक राशिफल के दृष्टिकोण से आने वाला नया साल 2023 मेष लग्न राशि वालों के लिए अत्यंत बेहद शुभ परिणाम देने वाला सिद्ध होगा। आने वाला नया साल 2023 मेष लग्न राशि वालों को आर्थिक रूप से लाभ ही लाभ देगा। दोस्तों, साल 2023 धन के मामले में आपके सितारे जो हैं बुलंदियों पर रह सकते हैं। वार्षिक आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो साल की शुरुआत में ग्रहों की चाल अपने बिजनेस, आपके जो बिजनेस हैं या आपके व्यापार की किस्मत जो है वो पलट सकते हैं। आपको कोई जबरदस्त आर्थिक लाभ हो सकता है जिसके चलते आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही शानदार रहने वाली है। नौकरी पेशा लोग और व्यापारियों को भी कई बड़ी सफलताएं इस समय प्राप्त हो सकती हैं। मेष लग्न राशि वालों को साल के मध्य में कहीं ना कहीं से अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। दोस्तों, हो सकता है कि आपने किसी को पैसा उधार दिया हो जो आपको कई सालों से नहीं मिला हो, वह धन आपको इस साल मिल सकता है। साल 2023 में आपको अपनी पैतृक संपत्ति से जुड़े मामलों में लाभ होगा। इसके साथ ही आप यदि शेयर मार्केट, प्रॉपर्टी, वाहन जो हैं आदि इन सब चीज़ों में इन्वेस्टमेंट करने की प्लानिंग बना रहे हैं तो साल 2023 आपको विशेष रूप से शुभ फल देने वाला होगा। दोस्तों, आपको अपने बड़े भाई या किसी मित्र से भी सहयोग प्राप्त होगा जिसके फलस्वरूप आपको तगड़ा आर्थिक लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर पार्टनरशिप व्यापार में कुछ नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या किसी बिजनेस में आप पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं तो इस साल की शुरुआत से ही समय आपके लिए काफी ज्यादा शुभ है। आपके कार्यस्थल पर बड़ी तेजी से बदलाव आएंगे जो आगे चलकर आपको फायदा पहुंचाएंगे। 2023 वार्षिक आर्थिक राशिफल के अनुसार आपके काम करने की नई सोच आपको उन्नति के मार्ग पर ले जाएगी, इसलिए मेहनत और लगन बनाए रखें, ये आपको बहुत आगे लेकर जाएगी। साल 2023 का मध्य भाग भी आर्थिक रूप से आपके लिए अच्छा फल प्रदान करने वाला रहेगा। यह समय आपके लिए बेहद फायदेमंद होगा। आपको आय के विभिन्न सोर्सेज मिलेंगे, आपको अच्छी आमदनी होगी, आपको कहीं ना कहीं से रुका हुआ धन भी प्राप्त होगा इस दौरान। 2023 वार्षिक आर्थिक राशिफल के अनुसार आपको अपने विदेशी व्यापार से भी लाभ होगा, जिसके चलते किसी विदेश यात्रा पर भी आपको जाना पड़ सकता है। यानी बिजनेस को लेकर तो शुभ ही शुभ जो संकेत हैं वो नजर आ रहे हैं। इस साल आप अपने भौतिक सुखों पर भी खर्च करते हुए नजर आएंगे। आप कोई नया वाहन, नया भौतिक सुख सुविधा से जुड़ा कुछ भी ऐसा खरीद सकते हैं। अगर आप कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो इस साल किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट आसानी से कर सकते हैं और यकीनन आपको उसमें सफलता भी मिलकर रहेगी। दोस्तों, साल 2000 के आखिरी समय भी आपको जो है परिणाम मिले जुले मतलब शुभ परिणाम जो है मिले जुले मिलेंगे। आप अपने सभी काम योजनाबद्ध तरीके से पूरे कर पाएंगे और इस समय आप मन माफिक सेविंग करने में सफल रहेंगे। किसी भी तरह की नई शुरुआत के लिए समय अत्यंत शुभ और फलदायक रहेगा। आप अपने कार्यस्थल में, अपने बिजनेस में एक के बाद एक सफलता की सीढ़ियां चढ़ सकते हैं। बिजनेस में किसी बड़े बुजुर्ग की सलाह या उनका साथ आपके लिए विशेष रूप से लाभदायक रहने वाला होगा। तो दोस्तों, ये थी जानकारी मेष लग्न राशि वालों के लिए आर्थिक जो राशिफल है उसकी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां रख सकते हैं। और जल्दी मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।